नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज पर्दाफाश में बात करेंगे भारत में टूट रहे सदियों पुरानी रूढ़िवादी प्रथा की, जो अब भारत को एक अच्छे मार्ग पर लेकर जाएगी। क्योंकि वो कहते हैं ना, जब महिलाओं का सम्मान होता है वहीं भगवान का वास होता है। लेकिन इस्लामिक कानून देश को पीछे ले जाने का काम सदियों से करता आया है। आज इसी इस्लामिक कानून का पर्दाफाश करेंगे। क्या कुरान मुस्लिम पुरुषों को दूसरी शादी की इजाजत देता है या ये प्रथा कट्टरपंथियों ने बनाई थी? एक पत्नी के रहते मुस्लिम पुरुष चार शादी करता है, क्या ये जायज है?
High court ने मुस्लिम मर्द को दिखाया आईना, दूसरी शादी करने पर क्या लगेगा बैन? मुस्लिम मर्द का दो पत्नी रखना हराम।
भारत में मुसलमानों के लिए एक से ज्यादा शादी करने की छूट दी गई है। IPC की धारा चार सौ चौरानवे के तहत मुस्लिम पुरुषों को दूसरा निकाह करने की इजाजत है। इसी तरह से Shariat Kanoon की धारा दो के तहत बहुविवाह की अनुमति दी गई है। पहली पत्नी की सहमति के बिना चार शादियां करने की छूट है। हालांकि इस कानून के तहत सिर्फ पुरुषों को दूसरी शादी की इजाजत है। मुस्लिम महिलाओं को मुस्लिम विवाह अधिनियम के तहत दूसरी शादी की इजाजत नहीं है। अगर कोई मुस्लिम महिला दूसरी शादी करना चाहती है तो पहले उसे पति से तलाक लेना होगा। लेकिन क्या आपको भी नहीं लगता चार शादी करना एक गुनाह है? क्यों मुस्लिम पुरुषों को यह आज़ादी दी गई है? इस्लाम धर्म में पुरुष के निकाह करने का मसला हमेशा से ही विवादित रहा है। पुरुषों का यही मानना है कि वो जितनी भी शादियां करना चाहें कर सकते हैं और इस बात की उन्हें उनका मजहब इजाजत देता है। लेकिन ये सभी लोगों के बीच में बहुत बड़ी गलतफहमी है। पवित्र कुरान के अनुसार इस्लाम धर्म में केवल चार शादी मान्य है, वो भी विशेष परिस्थितियों में। बेशक इस्लाम में चार शादियां करने की अनुमति है, आप कर सकते हो, लेकिन ये आज्ञा नहीं है कि आपको चार शादी करनी ही होगी। सिर्फ अनुमति है, वो भी शर्तों के साथ। आदमी को अपनी अय्याशियां या रंगरेलियों के लिए ये अनुमति हरगिज नहीं मिली थी, बल्कि किसी विधवा परित्यक्ता को सहारा देने के लिए मिली थी। एक बीवी के होते हुए आदमी दूसरी बीवी तभी ला सकता है जब पहले की रजामंदी हो और दोनों के बीच कोई भेदभाव ना किया जाए। लेकिन इस अनुमति का दुरुपयोग होता रहा है, आज से ही नहीं, सदियों से। लेकिन अब वो सूर्य तो नहीं, लेकिन उसकी एक किरण जरूर पड़ी है। वो इसलिए क्योंकि एक मुस्लिम व्यक्ति जो अपनी पहली पत्नी की इच्छा के विरुद्ध दूसरी शादी करता है, पहली पत्नी को उसके साथ रहने के लिए मजबूर करने के लिए अदालत का आदेश नहीं मांग सकता। इलाहाबाद High court ने ये टिप्पणी की है। न्यायमूर्ति सूर्यप्रकाश केसरवानी और न्यायमूर्ति राजेंद्र कुमार की खंडपीठ ने ये टिप्पणी एक मुस्लिम व्यक्ति द्वारा दायर एक अपील पर विचार करते हुए की, जिसमें एक पारिवारिक अदालत के आदेश को चुनौती दी गई थी, जिसमें दाम्पत्य अधिकारों की बहाली के लिए उसके मामले को खारिज कर दिया था। पीठ ने याचिका को खारिज करते हुए कहा कि पवित्र कुरान के अनुसार एक पुरुष अधिकतम चार महिलाओं से शादी कर सकता है, लेकिन अगर उसे डर है कि वो उनके साथ न्याय नहीं कर पाएगा तो केवल एक से ही शादी कर सकता है। अगर कोई मुस्लिम पुरुष अपनी पत्नी और बच्चों को पालने में सक्षम नहीं है, वो पवित्र कुरान के अनुसार दूसरी महिला से शादी नहीं कर सकता। और इसके अलावा एक मुस्लिम पति को दूसरी पत्नी लेने का कानूनी अधिकार है, जबकि पहली शादी बनी रहती है। जिस तरीके से कोर्ट ने महिलाओं के लिए आवाज उठाई है वो बेहद तारीफे काबिल है। कोर्ट ने क्या कहा, चलिए ये भी बताते हैं। कोर्ट ने कहा कि जिस समाज में महिला का सम्मान नहीं, उसे सभ्य समाज नहीं कहा जा सकता। महिलाओं का सम्मान करने वाले देश को ही सभ्य देश कहा जा सकता है। कोर्ट ने मुसलमानों को स्वयं ही एक पत्नी के रहते दूसरे से शादी करने से बचना चाहिए। कोर्ट ने कहा, एक पत्नी के साथ न्याय न कर पाने वाले मुस्लिम को दूसरी शादी करने की स्वयं कुरान ही इजाजत नहीं देता। कोर्ट ने Supreme court के तमाम फैसलों का हवाला दिया और कहा कि संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत प्रत्येक नागरिक को गरिमामय जीवन व व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है। अनुच्छेद 14 सभी को समानता का अधिकार देता है और अनुच्छेद 15 दो लिंग आदि के आधार पर भेदभाव करने पर रोक लगाता है। कोई भी व्यक्तिगत कानून या चलन संवैधानिक अधिकारों को उल्लंघन नहीं कर सकता। कोर्ट ने कहा, पर्सनल लॉ के नाम पर नागरिकों को संवैधानिक मूल अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। जीवन के अधिकार में गरिमामय जीवन का अधिकार शामिल है। कोई भी मुस्लिम पत्नी बच्चों के देखभाल नहीं कर सकता तो उसे पहली पत्नी की मर्जी के खिलाफ दूसरी से शादी करने का अधिकार नहीं। ये पहली पत्नी के साथ क्रूरता है। कोर्ट भी पहली पत्नी को पति के साथ रहने के लिए बाध्य नहीं कर सकती। दरअसल ये मामला उठा कहां से, ये आपको बताते हैं। अजीउर रहमान व हमीदुन्निसा की शादी 12 मई 1999 में हुई थी। वादी पत्नी अपने पिता की एकमात्र जीवित संतान है। उसके पिता ने अपनी अचल संपत्ति अपनी बेटी को दान कर दी। वो अपने तीन बच्चों के साथ तिरानवे वर्षीय अपने पिता की देखभाल करती है।
बिना उसे बताए पति ने दूसरी शादी कर ली और उसे भी बच्चे हैं। पिता ने परिवार अदालत में पत्नी को साथ रहने के लिए केस दायर किया। परिवार अदालत ने पक्ष में आदेश नहीं दिया तो High court में अपील दाखिल की थी, जिससे High court ने खारिज कर दिया। हिंदू और मुस्लिमों की शादी में अगर आपको अंतर समझाएं तो एक सिंपल सा तर्क है। हिंदू और मुस्लिम विवाहों में मूलभूत अंतर ये है कि जहां हिंदू धर्म में विवाह संबंध एक धार्मिक अनुष्ठान है, इस्लाम में वो एक अनुबंध यानी कॉन्ट्रैक्ट होता है। भले ही कानून ने इसकी आज़ादी दी है, लेकिन सदियों से इसका दुरुपयोग होते आया है और महिलाओं की इज्जत से भरी जिंदगी जीने पर इस कानून ने बैन लगा दिया है। आखिर क्या मुस्लिम समाज की किसी महिला को अपने हिसाब से जिंदगी जीने का अधिकार नहीं है? क्या उसकी अपनी कोई पसंद नहीं हो सकती? जिस तरह से एक मुस्लिम पुरुष कई शादियां कर सकता है, उसी तर्ज पर क्या एक महिला ऐसा नहीं कर सकती? क्या दूसरी शादी करने के लिए सिर्फ महिला को ही अपने पहली पति से तलाक लेना जरूरी है? और अगर मुस्लिम पुरुष दूसरी, तीसरी या चौथी शादी करता है तो उसके लिए तलाक अनिवार्य क्यों नहीं है? अब सरकार ने महिलाओं के लिए आवाज उठाना शुरू किया है। जी हां, सरकार से हमारा मतलब है बीजेपी। देश की मोदी सरकार ने ढाई साल पहले ही मुस्लिम समाज में बरसों से चली आ रही तीन तलाक की व्यवस्था को अपराध करार देते हुए मजबूत कानून बनाया है। इस कानून का सबसे ज्यादा फायदा उन महिलाओं को हुआ जो मुस्लिम समाज में पुरुषवादी सोच और पुरुषवादी अहंकारी व्यवस्था का शिकार होती रही हैं। अब मात्र तीन तलाक कह देने पर पति पत्नी का रिश्ता खत्म नहीं हो जाएगा। अगर कोई पुरुष अपनी पत्नी से तलाक लेना चाहता है तो उसे कानून विधि विधान का अनुपालन करना होगा। मात्र तलाक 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 कह देने पर से उसका पिंड छूटने वाला नहीं है। मुस्लिम महिला विधेयक के कानून बनने के बाद से मुस्लिम समाज की महिलाओं ने जिस तरह से बढ़ चढ़कर मोदी सरकार के इस फैसले की तारीफ की, उससे अब मुस्लिम विवाह अधिनियम उन्नीस सौ उनचालीस के तहत बने मुस्लिम पर्सनल लॉ के प्रावधानों में भी बड़े बदलाव की जरूरत महसूस की जाने लगी है। दो दशक पहले तक देश में मुस्लिम महिलाओं की साक्षरता दर मात्र पाँच फीसदी हुआ करती थी। धीरे-धीरे बदलाव आने शुरू हुए। मुस्लिम महिलाओं ने स्वयं और अपने बच्चों की पढ़ाई की तरफ ध्यान देना आरंभ किया। अब साक्षरता दर 35 से 40 फीसदी तक पहुंच गया है, जो एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन है। ये मुस्लिम महिलाओं की जागरूकता और केंद्र सरकार की इच्छा शक्ति का ही परिणाम है कि मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक व्यवस्था से नितांत आजादी मिल गई। ऐसे में सवाल उठता है कि फिर मुस्लिम विवाह अधिनियम के मुस्लिम पर्सनल लॉ में ये कैसा प्रावधान कि मुस्लिम पुरुष को दूसरी शादी के लिए तलाक लेने का अनिवार्य नहीं है।
मगर महिला को अपने पहले पति से तलाक अवश्य तौर पर लेना होगा। इसी व्यवस्था में बदलाव आज की सबसे बड़ी जरूरत है। मुस्लिम समाज में सुधारवादी पुरुषों के लिए चुनौती और केंद्र सरकार के लिए एक और पायदान पर आगे बढ़कर इस असमानता को खत्म करने की बड़ी जिम्मेदारी आन पड़ी है। इसमें मुस्लिम समाज के धर्मगुरु सबसे बड़े मददगार साबित हो सकते हैं। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। कल नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।